मौसम के बदलते ही हस्पतालों में मरीजों की संख्या भी निरंतर बढ़ती जा रही है। पिछले दो-तिन दिन में ये संख्या काफी बड़ी हुई देखने को मिल रही है। डॉक्टर योगेंदर सर्दाना की माने तो मौसम के बदलाव के कारण ही मरीजों की संख्या ज्यादा देखने को मिल रही है। लगबग 20% मरीज पहले से ज्यादा बड़े हुए इनाच करवाने के लिए आ रहे है। ज्यादा मरीज वाइरल की पीड़ा से समंदित है। इसके लिए लोगों को घरों में कूलर का पानी बदलने की जुरूरत है और गमलों की सफाई के अलावा मच्रों से बचाव भी ज़रूरी है। मैं डॉक्टर योगेंदर सर्धाना हूँ और यहां मैं मेडिकल ऑफिसर आइफ डिपार्टमें में पोस्टेड हूँ इस तरह के मरी जा रहे है। मरी बहुत ज्यादा एक तो फीवर के वाइरल बहुत ज्यादा चल रहा है। कफ कोल्ड ज्यादा हुए और इसके पिशन्ट ज्यादा बढ़ रहे है। तो इस तरह के ज्यादा प्रशन्ट अपड़र है। अपीडी की बात किया तो प्रशन्ट में बढ़ चुकी है। हम उसे सीजन चेंज होने से तो अभी हम लोगों के इसला देने के बीए तो फ्रीज का जो चीजें ठंडी चीजें उनको खाने से बचें। बाहर का खाने से बचें। और योग को अपने नियमित दिन्चरिया में सामिल करें। तो बहुत बड़ी उसमें हेल्प मिलती है अपनी जो इम्नीट इसको बिल्ड़प करने है। पहले ओपीडी और अपके ओपीडी को कितना फ़रक हैं। बहुत फ़रक है। पिछेंटी डिफरेंट होगें। जिसे पिछले फीवर नहीं था। अब फीवर वायरल ज्यादा बढ़ता जा रहा है। मच्छर पनफने हैं मच्छर पनफने से मलेरिया टाइफायड यह सब चीजें ज्यादा होगी है। तो आज ओपिडिवास के तर कितने मच्छर के पादा हैं। मैंने एक सूब फंदर अफिशन्ट देखें सुबह से रहें। और आम दिन में करीब असी पचासी इतने पिशन्ट आते हैं। तो ज्यादा तर उल्टी दस्त के कमा रहें लेकिन वाइरल के ज्यादा आ रहें। क्या कारण में कारण यह है कि मौसम बदलते मौसम में थोड़ा साबधानी रखना भूल जाते हैं। जिससे गर्मी में आये, बहुत ज़्यादा बाहर इमिन्टिटी होती है और आके हम ठंडा पानी पी लिया। गलाख खराब होगा इंफ्रेक्शन मेड़काफी करोगा। यह में डीजन होता है।